आपका हमें एक्जाम्स और बिटिश पोईट्री के पेपर करना है, पेपर आएगा, आटिसी वाला नहीं से पेपर आएगा, वन कोईशन होगा हमाया पास आटिसी का बाक्यों के एसे टाइप कोईशन, तो हमें क्या करना हो, अगर पूरा पेपर आता है, जैसे कि हमने वेला फॉर्स कुछन आर टिसी और आएगा, तो इंग में पहले करना है, तो इनमें पहले क्लिए करते हैं, कौन से इपोईटीस हैं, जिनको क्लिए कलना है, तो यहां पे आज में डिस्क्स करना है वो वो वोट्री जो हम नहीं करने है जिनको करने के बाद वी आज़ाए जीरो प्रसंट डाउट की पेपर में ऐसा कुछ आजाएगा जो हमें नहीं नहीं आता होगा नाव यहां वेदे इट गोटिव गोटि एसा कुछ आप जोड़ाएं तो यहां चैनल को अभी सब्स्क्राइब करना वीडियो को लाइक करते है दो कुछ नहीं अपने आप देखने बाद लेट कम तुदा राइड अच्छा यह राइड सीरिस ही बहुत इंपोर्ट है क्लिर करते हैं दिफर्स इंग हमाये दिमाग में चुल रही है क्याना मस्ट्डू पॉइंट्स वो अमीची जिरो बान मस्ट्डू पॉइंट्स अच्छा बडी साइट चीज है शुरू करते हैं लास्ट व्लॉक से पॉइट्रीज के नाम बताऊँगा टिप पे कर लेना वह ओन टिप होनी चाहिए आप इनकी सारे वीडियोस आपको इसी चैनल में मिलेंगी टेंशन नहीं जरूर तेंगे जो नहीं होंगी आप कमेंट बॉक्स में आएंगे सब्सक्राइब करते हैं अब इसमें कोन कोन सी पोईट्री हमें कर नहीं है आप बताएं से कौन कोन सी कर नहीं है ताकि हम आउन टिप कर लें तो सबस्वेल आप करेंगे I remember I remember Guys I hope कि आपने लिखना शुरू कर दिया आप इसमें लुद आप लिखना शुरू कर दिया Maxim 6 बताऊंगा वो मेरे फिर्ट ब्लॉग हो जिसमें बताऊंगा So here I remember I remember the very first poetry जो आप कौनी जी तो I hope आपने लिख लिख लिए Come to the second one That is Silver Pathworks That is none other than Daddy I repeat Daddy So first I remember I remember Come to the second point that is Daddy And now I come to the third one That is Lady Legis That is Poetry को तसली समझना अच्छे इसके टेक्स को क्लिय करने लिकरने के एक सु दूबा रीट खना है That will be the master of it फिर जो इसके अनलीस को करता हूँ मैं वीडियो को देखता हूँ I jump to the next point Mr. Binle Mr. Binle Sir आप की कोस की Poetry आपको करने है Haunted पो इचिर And then I will come to the favorite Poetry from this section That is And death shall have no dominant And death shall have no dominant ये हमें clear होने चीए अब आपने का Sir आपने 5 Poetry बोली यहापे Block 10 5 Poetry I hope आपनों लिख रहे हैं आप Block 10 से सिर 5 5 Poetry बोली मैंने आपको आपको on tip करने Number 1 I remember Number 2 Daddy Lady Ledgerous And death shall have no dominant So 5 Poetry होगी From the Block Number 10 Jump to Block Number 9 थोड़ा variation रखते हैं Definitely हमें clear होने जाएगा नहीं आज सीधा jump करते हैं Block 1 के ओपर Block 10 Then Block 1 Sir ऐसे भी करते हैं करता है आपको आपको कैसे करने Come to Block 1 Canterbury Tales I repeat Canterbury Tales Canterbury Tales में आपने दो चीज़े on tip करने पहला General Prolog You guys need to know the General Prolog अब जब General Prolog को करने तो I will be able to crack everything General Prolog के अबाद आपने Scare आपने Scare की तेल को सिरे क्लियर करने उसका Introduction General Prolog वो भी बताऊं की Knight Wife को बात Elizabeth की बात करना Monk None Pre-sale None or Priest None or Priest यह हो None Pre-sale None or Priest की Story None Pre-sale और कुछ भी नहीं करना आपने Block 1 से और 100% एक उसका आपने में कंफर्म आएगा तो यह हमें क्लियर होना ठी तो आपने का बहुत अच्छे क्लियर हो गया Concepts हो जागया कैसे करना है That's all up to us Jump to Block No.9 So 10 Block 1 Now come to Block No.9 That is Modernist Modernist में मेरे पास बहुत कुछ है करने वाला मतलब मा उसको कैसे करता हूं करने का तरीका जोगा And how I am going to get the best out of Modernist तो सार एक Poetism जिसको क्लियर करना Cantimators हाँ उसमें कही सारी Poetism आपको लो सार टेस्ट रहे करी चीज़े नन्पी स्टेल को पड़ेंगे हम अलगलग क्रेक्टर्स को पड़ेंगे फिल्म के जागे को फिल्म के बोलते है वह 1st Block में Come to next point That is we are having the Modernist Modernist begins with the dominant poetry Wasteland 100% अगर artist ही का कोशन आता है तो इस Block से Wasteland आएगा ही आएगा Wasteland के आगे 5 पाट है उनमें से को नाएगा Sir, the one end will the thunder अच्छा उस चीज़ तर डिसक्स करना लीनिया भी अभी हम बात करने कि हमें क्या करना है तो आपने का 9 Block से हमाये पास Modernist में सबसे पहली poetry जो हमें करने है That is Wasteland I hope आपनों इस बहुत अच्छे करेंगे Jump to next version That is No Second Troy I repeat No Second Troy The first one is Wasteland The second one is No Second Troy Adam Curz है आपने देखा उसने पाट है No Second Troy वह उन्टे पना चीज़ And then we are having Easter 1916 इसको घोट के पी जाना है Easter 1916 I hope आप लोग pen का यूज कर रहे है और चीज़ों को लिख रहे है ताकि आप बहुत अराम से समझ पाएंगे तो हमाये बस अगे Wasteland No Second Troy Easter 1916 And the last is Sailing to Benjamin Sailing to Benjamin Sailing to Benjamin अब ये तो मुझे clear हो जीए कितनी है सर्फ 4 First मैंने बुला Block No 10 5 points Come to Block No 9 Here we are having 4 points तो आप लोग लिख लेना कितनी है अगे 40 से एक्सीड हो जाए ना आप जोईन करें सब कुछ मिलेगा हो वहाँ हाँ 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 क्या आपके पास एक एक चीज अंटे बोजया नहीं है तो कोई बात नहीं आप इस फॉडू करें आप अने नोट्स बनाओ तो आपने का सर जैसी आप concept को clear करते हो आप नोर्स बनाए शू करते हो आप मेरे को फॉलो करते हैं जो आप फॉलो करते हैं जो आप पेपर मुथ एजली क्रेक करोगे काम नेक्स पॉइंट सर नमबर टू ब्लॉक नमबर टू स्पेंसर की बात करना हो स्पेंसर की बात करते हैं स्पेंसर में एपिथेमेलियन और प्रोफेमेलियन को ओं टिप करना है वेदर इस आप चैन्से और इस आप ऊच्छे दोनों के चांसे होते हैं आप लोग कैसे करते हो करने का प्लाइन के कैसे एक साइज दिखने हो चाहिए तो ब्लॉक नमबर 2 हो गया है 10-1, 9-1, 1 हो गया, 2 हो गया ब्लॉक नमबर 2 से कितनी पोईट इस? 3 यस दिखने नमर अप पोईटिस आप और इस दिखने इन ब्लॉक नमबर 2 ताइम तु मूफ तो ब्लॉक नमबर 8 सर इसका नहाँ विक्टोरियन अपर-पोईटल गया विक्टोरियन में क्या परना एं कव्टोरियन में crescent पोईटले रिचैटना, इस इसक्षन नम्विक्टोरियन मपेंच reason के पहले मैंता के सथी खर हो गता था? थोल में गया था, थोल्टाइम से Victorian पहल तो क्विक्वी क्विक्वी सतता है लूख पहलो जब्द हाट tu पापल अंते पॉडिशी आपको ! चपन सम्त क्या हम एक तो आपने अज्ञ पापल अजिग द पॉंद बड़ की अगें आ ऐसा रे्य मि अatureता की आप लौट मॢश्छ फॉर एक हम EU खो इंट बनाते जिगा पॉड़ ज आपके उर सबस्टिंट महा मूण मैं इसको अवोड नहीं कसता है। आपको कना है। आपको कना है। इसको वन छिक में जाते हैं। जाते हैं सिरो से ए क्लिक हां एक लिक किये है। है। सचाल आपको किया जाते हैं। पोईट्स में जॉन डॉन एसका बोद बोड़ाग फैन हो जिस नहीं पढ़ा इसको फैन होगा इसका अब मैटाफिजिकल मेने किसको पढ़ना है क्या है रेसन किन चीदो क्लियर करना है मैं इंको अवाइड नहीं एका लेकिन मुझे ञिर्न नहीं पढ़ने रहा तो मैंने क्या विक्तोरीन में चे शे पोईंट्स मने की आपने चे फैसके विक्तोरीन में तो यार अब आगे तो ऐसके आपर करेंगे मैना फिसकल में इतनी होनी चीद नुम्बरर 1 दे गुट्ट मोरो ये एन टिप होनु चाहिए नुम्र 2 गार्ट पहली दे गुट्ट मोरो अलबहुत अगार्ट से कANDा एसिे सब front का था गार्ष Mole अडवेट दे का सीसमें दूर्व घॉकली स्बिएंटे। the canonization the canonization this is that we guys must do the canonization and to the next to his coir mistress to his coir mistress so यह हो गई हमारी ओ पोईट्री जिनको हमें clear करना है from the metaphysical I repeat the poetry once guys for you the good morrow, the garden, the pulley, the canonization and to his coir mistress number point is 5 and I challenge अगर आप यह सारे pointers करें paper में ऐसा कुछ नहीं हो नहीं जो आपको नाता हूँ I show you guys आप वीडियो दे सकते हो, बच्चों के review check करो, पिसली वीडियो पे कितने questions आते हैं, वो check करो and blindly go with us हाँ अगर आप शॉक करते हो, मिरे पर doubt है यार नहीं यार किसी और से पढ़ेंगे, किसी और से ठीक है यार आप क्या आप खाली आप इसको ले के चले का option में यार पढ़तो रहे हैं पहले यह लिगा ले ले ना and I assure you after this particular paper we'll come back to my classes तो यहां होंगे हमाई metaphysical की 5 pointers so block 1 में थी एक block 2 में थी तीन block 3 में पाँ block 10 में हमने pointers किति, that is 5 and then modernist point हमाई पास किति थी 4 and Victorian we are having 6 jump to the next point, that is sir, romantics second generation I repeat, romantics second generation so that is block number 10 हो गया, 9 हो गया, 8 हो गया, 7 yes, block number 7 block number 7 that is romantic second generation सबसे पहले ही point दे कर निया है और सबसे काँ point दे रही है तो सबसे पहले मैं इसी को उठाऊँगा यही block मैं सबसे पहले करने वाला अब आप लिखते जाना कि कोई सा ब्लॉक मैंने सबसे पहले का करने के लिए second generation, the 30th of life I repeat, the 30th of life first form जो आपको करने है from this particular block, block number 7 the second generation romantic poets and the second one or the last one too is hyperion second generation romantic poets time to jump to milton john milton की बात करें, block 4 की बात करो block 4 तो tip होना चाहिए sir milton, john milton की बात की की दूसरा इसमेना काफी सारी point इसमें दिमार में आती क्यार यह भी करने है, वो भी करने है सबसे पहले आपने करने हैं on the death of a fair infant the easiest एक reading में आती बाती बाती just a single reading on the death of a fair infant come to the holy sonnets of milton I repeat the holy sonnets of milton चाहर पाँच है एक एक reading में आती बाती बाती the holy sonnets of milton come to next one, on the morning of priest nativity on the morning of priest nativity when john get about this one guys I really want you to make this on your tip इसको अपने टिप पे कलिया आपको अगर टिप पे कलिया देन you will be going to crack this paper easily बहुत अनामस होता है आप कैसे करते हो करने का क्या तरीक है कि चीज़ों करना है सारी चीज़े आपकी दिमाग होंची तो आपने का यहां पे हमने किया sir, कौन से किया on the death of a infant sonnets, holy sonnets on the morning of priest nativity, lucidus yes, are a quick lucidus यह आना चाहिए at the last, not the least L.A. group पें सारो की बात नहीं मैंने L.A. group की बात की यह करने ना आप लो तो आपने का sir, MBG1 के paper distribution करने है तो यह हमी on tipology come to block number 6 romantics अब romantics की बात की, block number 6 की बात करने है तो मुझे on tipology तो block 6 में सबसे पहला tiger yes, the William Blake then, we are having chimney sweeper again, William Blake and then we have the neglected genius the neglected genius आपने का neglected genius आपने का ने ने पुराँची बात की बात है यह में आना ची and then I'll come to next one, the plude you can take it as an autobiography you can take it as a really the moral values, the how the grown-up the basic, talking about the William Blake college south के बाले में बता है ने रिवर्ट सो तो college के बता है तो यह आपको का ने प्रियूट book 1 and modern book 11, both modern Kubla Khan I repeat, Kubla Khan कितनी के पुछच पॉचच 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 होगी यहां से बात मैं डिक से Milton का चुके है रुमने के बात के रिवांसे ई के रिके रिके रहा है the last that is, no one can leave this, the new classics में सबसे नमबर वन जो चीज़ आती है ना वो मेट फ्लेक नो आती है तो मेट लेक्नो एंड लास्ट आपनोच अपिस्टल टू आपनोच यह होगी हमारी ओट्री जो हमने प्रिपेर करने हैं फोदी एक्साम अब आप एक्जाम के कैसे प्रिपिशन करते हैं कि चीज़ों फॉल अप करते हैं क्या हमें आना चाहिए और हम कैसे मैक्सिम मार्स लेके आएंगे for that you guys need to follow these point please for more notes, classes, online classes you guys need to register yourself as soon as possible notes लेजरते हैं time जाना नहीं रहा go for it till then keep watching और हाँ अगर वीडियो अब अच्छे लगियो तो like, share and subscribe bye guys